नमस्कार, TV9 Rajasthan पर आज की इनसाइड स्टोरी लेकर आपके साथ मैं हूं भविष्य त्यागी। आज Ajmer से एक तस्वीर आई। तस्वीर थी rajasthan बेरोजगार एकीकृत महासंघ के प्रदेश अध्यक्ष upen yadav और उनके दो सहयोगियों की गिरफ्तारी की। Ajmer में रीट परीक्षा paper leak मामले की जांच सीबीआई से कराने और लंबित पड़ी परीक्षाएं और लंबित पड़े परिणामों को घोषित करने समेत कई और दूसरी मांगों के लिए बेरोजगार युवा लगातार आवाज बुलंद कर रहे हैं और सरकार से मांग की जा रही है कि युवा बेरोजगारों को सुना जाए। Gehlot सरकार अपने इस कार्यकाल का अंतिम बजट भी 10 फरवरी को पेश करने जा रहे हैं। सीएम ashok gehlot खुद ये कह चुके हैं कि बजट युवाओं को समर्पित होगा। ऐसे में युवाओं की सबसे बड़ी आस रोजगार को लेकर है। लेकिन जब प्रदेश में Gehlot सरकार यह दावा करती है कि हमारी सरकार ने बंपर भर्तियां निकाली हैं, युवा बेरोजगारों को लाखों की संख्या में नौकरी दी है, तो फिर आखिर ये युवा बेरोजगार सड़कों पर क्यों हैं? और क्या सरकार बजट में फिर से महज घोषणाएं कर खुद को युवा हितैषी बताने की जुगत में है? क्योंकि जो आंकड़े हम आपको बताने जा रहे हैं उन्हें देख और सुनकर आपके जहन में भी यही सवाल उठेंगे। तो Gehlot सरकार के दावे का सच क्या है यह आज आपको बताएंगे। आपको बताएंगे कि कैसे इस साल बड़ी-बड़ी भर्तियां तो निकाली गई, लेकिन नौकरी किसी को नहीं मिली। बेरोजगार युवाओं के साथ कैसा खेला rajasthan में हो रहा है और साल दर साल भर्ती दर भर्ती हर एक आंकड़ा आपके सामने हम रखने जा रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले बात करते हैं साल 2022 की। साल 2022 में सरकार ने 19 बड़ी भर्ती परीक्षाएं निकाली। इनमें नियुक्तियां दी जाती तो पिचानवे हजार एक सौ चौरासी युवाओं को सीधे रोजगार मिलता, लेकिन इनमें से एक में भी नियुक्ति नहीं दी गई। किसी में परीक्षा बाकी है तो किसी में परिणाम। सब कुछ हो भी गया तो इंटरव्यू के कारण मामला अटका हुआ है। अड़तालीस हजार पदों पर शिक्षक भर्ती निकाली गई, जिसमें परीक्षा भी बाकी है। दो हजार नौ सौ छियानवे पदों पर सीटी स्नातक स्तर भर्ती निकाली गई, जिसमें परिणाम बाकी है। सीटी बारहवीं भर्ती में पदों की संख्या तो तय नहीं, लेकिन परीक्षा जारी कर दी गई। दो हजार पिचानवे पदों पर वरिष्ठ कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती निकाली गई, नियुक्तियां बाकी हैं। नौ हजार आठ सौ बासठ पदों पर बेसिक कंप्यूटर अनुदेशक भर्ती निकाली गई, इसमें भी नियुक्ति बाकी है। नौ हजार सात सौ साठ पदों पर वरिष्ठ अध्यापक भर्ती निकाली गई, जिसमें परिणाम बाकी है। छह हजार पदों पर स्कूल व्याख्याता भर्ती निकाली गई, इसमें भी परिणाम बाकी है। पचपन सौ छियालीस पदों पर पीटीआई भर्ती निकाली गई, अंतिम परिणाम बाकी है। चार सौ साठ पदों पर लाइब्रेरियन की भर्ती निकाली गई, इसमें भी अंतिम परिणाम बाकी है। वहीं एक हजार बारह पदों पर प्रयोगशाला सहायक भर्ती निकाली गई, अंतिम परिणाम इसमें भी बाकी है।
तीन हजार पाँच सौ इकतीस सीएचओ के पद निकाले गए, इसमें भी परीक्षा बाकी है। पाँच सौ अड़तीस वरिष्ठ अध्यापक संस्कृत भर्ती निकाली गई, परीक्षा बाकी है। चार सौ इकसठ पदों पर वरिष्ठ शारीरिक शिक्षक भर्ती निकाली गई, इसमें भी परीक्षा बाकी है। दो सौ पदों पर फूड सेफ्टी ऑफिसर भर्ती निकाली गई, इसमें भी परीक्षा बाकी है। दो हज़ार बीस पदों पर फार्मासिस्ट भर्ती निकाली गई, आवेदन जारी है। बारह सौ उन्यासी पदों पर नर्सिंग ऑफिसर भर्ती निकाली गई, इसमें भी आवेदन जारी है। ग्यारह सौ पचपन पदों पर महिला स्वास्थ्य कार्यकर्ता भर्ती निकाली गई, इसमें भी आवेदन जारी है। एक हजार चवालीस पदों के लिए लैब टेक्नीशियन भर्ती निकाली गई, भर्ती प्रक्रियाधीन है। एक हजार पंद्रह पद पर सहायक रेडियोग्राफ भर्ती निकाली गई, भर्ती प्रक्रियाधीन है। कुल मिलाकर पिचानवे हजार एक सौ चौरासी उन्नीस बड़ी भर्तियां निकाली गई हैं, जिसमें 2022 में अभी तक एक भी नियुक्ति नहीं मिली है। तो ये हाल साल 2022 में निकली 19 बड़ी भर्तियों का था, जिसमें नौकरी तो पिचानवे हजार एक सौ चौरासी युवाओं को मिलनी थी, लेकिन अब ये आंकड़े सरकार के नेता प्रवक्ता सिर्फ टीवी डिबेट में भर्ती निकालने के नाम पर गिनवाते नजर आते हैं। और अगर पूछ लिया जाए कि आखिर इनमें नौकरी कितनी दी जा चुकी है, तो फिर वो बगले झांकते भी नजर आते हैं। पिछले तीन साल से ही एक लाख पांच हजार बेरोजगार नियुक्तियों की आस में हैं। साल 2020 और 21 की सात बड़ी भर्तियों में भी ग्यारह हजार सात सौ इक्यासी पदों पर अब तक नियुक्तियां नहीं हो पाई हैं। इन भर्तियों का काम भी अभी प्रक्रियाधीन है, इस पर भी एक नजर डालते हैं। साल 2020 और 21 की सात बड़ी भर्ती, दो हजार सात सौ चौरानवे पदों पर वनपाल वनरक्षक 2020 भर्ती निकाली गई, इसमें फिजिकल टेस्ट बाकी है। 918 पदों पर कॉलेज लेक्चरर 2020 भर्ती निकाली गई, नियुक्ति बाकी है। पाँच हजार तीन सौ छियानवे पदों पर वीडियो 2021 भर्ती निकाली गई, इसमें भी नियुक्ति बाकी है। आठ सौ उनसठ पदों के लिए एसआई भर्ती 2021 निकाली गई, साक्षात्कार जारी है। एक सौ सत्तानवे पदों के लिए मोटर वाहन उपनिरीक्षक 2021 भर्ती निकाली गई, इसमें परिणाम बाकी है। नौ सौ अट्ठासी पदों के लिए आरएएस 2021 भर्ती निकाली गई, इसमें भी इंटरव्यू बाकी है। छह सौ उनतीस पदों के लिए सहायक फायर ऑफिसर 2021 भर्ती निकाली गई, इसमें परिणाम बाकी है। कुल मिलाकर इन दो सालों में ग्यारह हजार सात सौ इक्यासी पदों पर भर्तियां निकाली गई और अभी तक एक भी युवा को नौकरी नहीं मिली। हालांकि ये आंकड़े यहीं नहीं रुकते। न जाने कितने ही सालों से rajasthan का युवा सरकार के खोखले हो चुके सिस्टम में और रोजगार पर सियासत की आग में अपने भविष्य की आहुति देता आया है। नर्सिंग भर्ती 2013 में 10 साल बाद भी 10,000 से ज्यादा पदों पर नियुक्तियां अटकी हुई हैं। साल 2013 में एएनएम के 12,278 और जीएनएम के 15,773 पदों पर भर्ती निकाली गई। एएनएम के पाँच उनसठ पदों पर नियुक्तियां दी गई। जेएनएम के ग्यारह हजार दो सौ उनसठ पदों पर नियुक्तियां दी गई, लेकिन इसमें से दस हजार से ज्यादा पदों पर अभी भी नियुक्तियां दिया जाना बाकी है। तो अब rajasthan में यह हाल है रोजगार के दावों के। वहीं rajasthan कर्मचारी चयन बोर्ड के अध्यक्ष हरिप्रसाद शर्मा का कहना है कि पिछले साल की भर्तियां बोर्ड जो है वो पूरी करने में लगा है। अगले कुछ महीनों में प्रक्रियाधीन भर्तियां पूरी कर ली जाएगी। चयन बोर्ड पिछले सालों की भर्तियां पूरे करने की बात तो कह रहा है, लेकिन टाइमलाइन न सरकार बताती है और न चयन बोर्ड। किन पिछले सालों की भर्तियों पर कितनी संख्या में नियुक्तियां देने की कवायद चल रही है, इस पर भी कोई क्लैरिटी चयन बोर्ड ने नहीं दी। लेकिन जो आंकड़े आज हमने आपके सामने रखे हैं उससे यह साफ है कि साल दर साल रोजगार की आस में न जाने कितने युवा अवसाद और नाउम्मीदी के भंवर में फंस रहे हैं और न जाने कितने परिवारों में चूल्हा जलने की उम्मीद भी दम तोड़ रही है। खैर, आज जब Ajmer में युवा बेरोजगारों के प्रदर्शन के बीच गिरफ्तारी हुई तो कहा गया कि राजकार्य में बाधा डालने के चलते ये गिरफ्तारियां की गई हैं, लेकिन लाखों युवाओं के भविष्य को अधर में लटकाना क्या राजकार्य में बाधा नहीं है? इस सवाल का जवाब तो Gehlot सरकार को देना होगा। वहीं इस साल के बजट में इन सभी बेरोजगारों को सरकार नियुक्तियों का तोहफा देगी, इस उम्मीद के साथ आज इस इनसाइड स्टोरी में इतना ही। आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। आप भी इससे जुड़ी कोई बात कहना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स आपके लिए खुला है और rajasthan से जुड़ी खबरों को सबसे पहले जानने के लिए यूट्यूब पर सब्सक्राइब करें और फेसबुक और इंस्टाग्राम पर फॉलो करें TV9 Rajasthan को। नमस्कार।